नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का prakhar selection adda में। मैं NK Singh आप सभी लोगों का हर रोज की तरह हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आशा करूंगा कि बहुत बेहतरीन तरीके से आपकी पढ़ाई लिखाई का कार्य चल रहा होगा। आने वाला नववर्ष आप सभी लोगों के लिए हार्दिक, और जो पीछे इमेज किया गया है इसी तरीके से आप उछलते रहें, कूदते रहें, मुस्कुराते रहें और अच्छे तरीके से पढ़ते लिखते रहें। और मैं आशा करूंगा प्रखर फैमिली की तरफ से, प्रखर परिवार की तरफ से कि ये आने वाला वर्ष जो है आप सभी लोगों के लिए सफलतम सिद्ध हो। जितने भी पुराने वर्ष बीते हुए हैं उन सभी वर्षों से ये बहुत बेहतर वर्ष हो, ऐसा मैं कामना करता हूं। आप सभी लोग तेजी के साथ जुड़ जाइए। पूनम यादव जी हैं, प्रियंका जी हैं, सीमा नागर जी हैं, श्री प्रकाश यादव जी हैं, ममता यादव जी हैं, सुषमा द्विवेदी, नीतू राजभर जी, सभी लोगों को वेरी गुड इवनिंग। शुरुआत करते हैं एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक, SKELETON SYSTEM, कंकाल तंत्र। कंकाल तंत्र को बहुत विधिवत तरीके से समझने का प्रयास करते हैं और यहां पर कैसे और किस प्रकार के क्वेश्चन आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं उसको भी हम देखने का प्रयास करेंगे। सबसे पहला सवाल यही है कि कंकाल है क्या, स्केलेटन होता क्या है। यहीं से हम अपनी बातों को प्रारंभ करते हैं। ध्यानपूर्वक बस केवल और केवल मेरी आवाज को अपने कानों तक जाने दीजिएगा, बाकी सारी मेरी जिम्मेदारी रहेगी कि इस चैप्टर को कैसे आसान बनाना है। विश्वास मान के चलिएगा, जब ये चैप्टर का अंत हो तो 206 हड्डियां आपके फिंगर टिप्स पे होंगी। 206 हड्डियों को आप अच्छे तरीके से याद कर लेंगे। 206 हड्डियों के लोकेशन को आप बेहतरीन तरीके से समझा सकते हैं। तो पहले इन सारी हड्डियों को मैं एक एक करके ब्रेक करूंगा, सारी हड्डियों को एक एक करके तोड़ूंगा, लेकिन परेशान मत होइएगा, अगले ही क्षण इन सारी चीजों को मैं जोड़कर आगे आपको समझा दूंगा, ठीक है। इतने बेहतर सर की इस क्लास के अपडेट प्राइमरी में क्वेश्चन आ जाएं। जी बिल्कुल श्वेता जी, बिल्कुल क्वेश्चन आएंगे, परेशान मत होना, ठीक है। राजबहादुर सर हमारे बात क्लास लेंगे, सीमा नागर जी। चलिए अब मेरी बात को ध्यान से समझने का प्रयास करिएगा। ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, टॉपिक की हम शुरुआत करने चल रहे हैं। ध्यान से, ध्यान से सारी चीजों को समझने का प्रयास अब करना प्रारंभ करिए। इत्मीनान के साथ रिलैक्स होकर पढ़ने का प्रारंभ करिएगा। पहली बात तो इस चैप्टर का नाम क्या है, तो SKELETON SYSTEM. इसका नाम क्या है, SKELETON SYSTEM. SKELETON SYSTEM को हम क्या बोलते हैं, SKELETON SYSTEM को हम बोलते हैं कंकाल तंत्र। कंकाल तंत्र। सबसे पहला सवाल यही है कि ये कंकाल तंत्र होता क्या है। बेसिकली जब ये कंकाल शब्द आपके सामने आता है तो आपके दिमाग में एक हड्डियों का ढांचा आपके दिमाग में आ जाता है, लेकिन ये कंकाल नहीं होता है। कंकाल तंत्र एक ऐसा तंत्र होता है जो मनुष्य के शरीर को एक निश्चित आकार प्रदान करता है, एक निश्चित ढांचा प्रदान करता है, एक निश्चित स्वरूप प्रदान करता है। अगर ये कंकाल हमारे बॉडी में ना रहे, अगर ये कंकाल हमारे शरीर में रहे, तो हमारे शरीर का कोई निश्चित आकार प्रकार न हो पाए।
हमारा शरीर एक निश्चित आकार में है, उसका एक निश्चित ढांचा है, वो इस पर डिपेंड करता है कि हमारे शरीर में कंकाल है कि नहीं कंकाल है। आपको ये पता होना चाहिए कि अगर हमारे शरीर से हड्डियों को बाहर निकाल दिया जाए तो हमारा शरीर कैसा हो जाएगा? मांस की एक गठरी में भी बंद किया जा सकता है। यानी कि ये जो शरीर आपको दिख रहा है, इस शरीर का ये जो ढांचा है, इस ढांचे के लिए कौन सा सिस्टम हमारी बॉडी में, हमारे शरीर में जिम्मेदार है, तो उसका नाम है SKELETON SYSTEM, उसका नाम है कंकाल तंत्र। तो आप एक लाइन में आप इस पॉइंट को समझा सकते हैं कि ऐसा तंत्र, एक ऐसा तंत्र जो हमारे शरीर के एक निश्चित आकार प्रदान करता हो, एक निश्चित आकार प्रदान करता हो, एक निश्चित आकार प्रदान करता हो, साथ ही साथ आप कह लीजिए कि एक निश्चित ढांचा प्रदान करता हो, एक निश्चित ढांचा प्रदान करता हो, ऐसे तंत्र को, ऐसे तंत्र को हम कंकाल तंत्र करते हैं, कहते हैं। लेकिन यहां पर ध्यान दीजिएगा, यहां पर ध्यान दीजिएगा, केवल इतना ही काम हमारे SKELETON SYSTEM का नहीं होता है, यह हमारे शरीर का एक सुरक्षात्मक आवरण भी होता है। अगर ये कंकाल हमारे शरीर में न रहे तो हमारे शरीर के जो सेंसिटिव ऑर्गन हैं, उन सेंसिटिव ऑर्गन की सुरक्षा कौन करेगा? जैसे कि अगर मैं बात करूं मस्तिष्क, मस्तिष्क हमारा क्रेनियम नामक हड्डियों के खोल में बंद होता है। कभी जब चोट लगती है तो सबसे पहले क्रेनियम को चोट लगती है। अगर क्रेनियम ब्रेक हो जाता है, टूट जाता है, तब हमारे मस्तिष्क का नंबर आता है, तब हमारा मस्तिष्क चोटिल होता है। हमारा लंग्स, हमारा फेफड़ा, रिब्स यानी कि पसलियां जो संख्या में 24 पाई जाती हैं, उन रिब्स के अंदर बंद होता है, एक पिंजड़े नुमा संरचना में बंद होता है। अगर कंकाल न रहे तो हमारे शरीर के ये जितने भी सुरक्षात्मक आवरण हैं, ये सुरक्षात्मक चीजें जो हैं, ये अच्छे प्रकार से गतिविधि न कर पाए, अच्छे प्रकार से क्रियाकलाप न कर पाए। तो ये पॉइंट आपको समझ में आना चाहिए। SKELETON SYSTEM है, यह हमारे शरीर का एक सुरक्षात्मक, एक सुरक्षात्मक, सुरक्षात्मक आवरण होता है, एक सुरक्षात्मक आवरण होता है। नेक्स्ट पॉइंट के अंतर्गत आप और क्या लिख सकते हैं इस SKELETON SYSTEM के अंतर्गत? आपको यह पता होना चाहिए विधिवत ढंग से कि हमारे शरीर में ये जो रुधिर होता है, जो ब्लड होता है, इस रुधिर का निर्माण कहां पर होता है? रुधिर का निर्माण हमारी लंबी अस्थियों के मध्य में पाए जाने वाले अस्थि मज्जा में होता है। लंबी अस्थियों के मध्य में पाए जाने वाले अस्थि मज्जा में इसका निर्माण होता है। यानी कि अगर ये कंकाल न रहे, अगर ये हड्डियां न रहे, अगर ये अस्थियां न रहे, तो हमारे शरीर में इन ब्लड सेल्स का, निर्माण भी ना हो पाए। तो आप इसको भी समझ लीजिएगा कि SKELETON SYSTEM जो होता है हमारे, हमारे शरीर में रुधिर कोशिकाओं के निर्माण में सहायता करता है। रुधिर कोशिकाओं के, रुधिर कोशिकाओं के निर्माण में भी सहायता करता है। रुधिर कोशिकाओं के निर्माण में भी सहायता करता है, चाहे वो आरबीसी हो, चाहे वो डब्ल्यूबीसी हो, चाहे वो प्लेटलेट्स हो, ये सारी की सारी की सारी की सारी की सारी ये जितनी भी कोशिकाएँ हैं उन सारी कोशिकाओं का निर्माण हमारे शरीर में कौन सा तंत्र करता है, तो वो SKELETON SYSTEM करता है। तो बोलिए एक बार मेरे साथ कि कंकाल तंत्र का क्या काम होता है। तो आप कहेंगे ऐसा तंत्र, ऐसा तंत्र जो हमारे शरीर को एक निश्चित आकार प्रदान करता हो, एक ऐसा तंत्र जो हमारे शरीर को एक निश्चित ढांचा प्रदान करता हो, एक ऐसा तंत्र जो हमारे शरीर को एक सुरक्षात्मक आवरण प्रदान करता हो, एक ऐसा तंत्र जो हमारे शरीर में पाई जाने वाली रुधिर कोशिकाओं का निर्माण करता हो, ऐसे तंत्र को हम कंकाल तंत्र कहते हैं, ऐसे तंत्र को हम SKELETON SYSTEM कहते हैं। एक बार कमेंट्स करके हमको बता दीजिए, क्या इतनी बातें समझ में आ गई? आगे हम बढ़ जाएँ, आगे हम बढ़ जाएँ, कमेंट्स करेंगे एक बार सभी लोग, एक बार सभी लोग कमेंट्स करेंगे। प्रदीप जी कह रहे हैं कि कशेरुक दंड मुख्य होता है, अगर हमारा कशेरुक दंड अगर कहीं से क्रैक हो जाए तो शरीर एक गठरी के समान हो जाएगा। जी बिल्कुल प्रदीप जी, अभी मैं उस पर भी बात करूँगा। पहले आप हमको बताएँ क्या इतनी बातें क्लियर हैं? रेशमा मलिक जी कह रहे हैं सर बहुत दिन बाद देखे हैं। नहीं बिल्कुल रेशमा जी, मैं डेली यहीं पर आता हूं, डेली आता हूं, है ना। चलिए अब मेरी बात को ध्यान से समझने का प्रयास करना, ठीक है। अब कंकाल का मतलब क्या होता है और कंकाल को हम कितने भागों में बांटकर अध्ययन करते हैं, ध्यान से सुन लो। आमतौर पे कंकाल को आप हड्डी समझते हैं कि हड्डी है तो मतलब कंकाल है, हड्डी नहीं है तो कंकाल नहीं है। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि ये बताओ ये बाल क्या है, बाल, तो ये बाल भी कंकाल है, ये बाल भी क्या है, कंकाल है। ये नाखून क्या है, ये नाखून कंकाल है। नाखून भी कंकाल के अंतर्गत आता है, बाल भी कंकाल के अंतर्गत आता है। हमारे शरीर में जो SKELETON SYSTEM होता है दो प्रकार का होता है। हमारे शरीर में जो SKELETON SYSTEM होता है, हमारे शरीर का जो SKELETON SYSTEM होता है वो दो प्रकार का होता है, ध्यान दीजिएगा। पहला जो सिस्टम होता है SKELETON SYSTEM, उसको हम बोलते हैं एक्सोस्केलेटन। पहला जो कंकाल होता है इसको हम बोलते हैं एक्सोस्केलेटन, यानी कि इसको हम बोलते हैं बाह्य कंकाल। पहले प्रकार के कंकाल को हम क्या बोलते हैं? पहले प्रकार के कंकाल को हम बाह्य कंकाल कहते हैं और दूसरे प्रकार के कंकाल को हम इंडोस्केलेटन कहते हैं। दूसरे प्रकार के कंकाल को हम इंडोस्केलेटन कहते हैं। तो दो प्रकार के कंकाल पाए जाते हैं, बाह्य कंकाल और दूसरा क्या होता है? दूसरा होता है आंतरिक कंकाल। दूसरा होता है आंतरिक कंकाल, या इसको अंतः कंकाल के नाम से हम संबोधित करते हैं। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना।
बाह्य कंकाल क्या है? ऐसा कंकाल जो हमारे शरीर के बाहरी हिस्सों में पाया जाता है, ऐसा कंकाल जो हमारे शरीर के बाहरी हिस्सों में पाया जाता है, बाहरी हिस्सों में स्थित होता है, ऐसे कंकाल को हम बाह्य कंकाल कहते हैं। और ऐसा कंकाल जो हमारे शरीर के आंतरिक हिस्सों में स्थित होता है, इसको हम इंडोस्केलेटन कहते हैं, इसको हम अंतः कंकाल कहते हैं। तो अगर मैं बात करूं कि हमारे शरीर में पाया जाने वाला ये जो नाखून, हमारे शरीर में मनुष्य में पाया जाने वाला नाखून, याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट, मनुष्य का नाखून अगर पूछा जाए कि मनुष्य का नाखून, नाखून जो होता है यह कैसा कंकाल है, तो आप बोलिएगा बाह्य कंकाल होता है। कैसा कंकाल होता है? बाह्य कंकाल। नाखून में पाई जाने वाली प्रोटीन का नाम होता है किरेटिन, ठीक है, क्या नाम होता है? किरेटिन। याद रखना, यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है। हमारे नाखून और हमारे बालों में पाई जाने वाली प्रोटीन का नाम क्या होता है? किरेटिन होता है, यह भी याद रखना। तो मनुष्य का नाखून, या फिर अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि मनुष्य का बाल, मनुष्य का बाल, यह भी क्या होता है? यह भी बाह्य कंकाल के उदाहरण हैं, ये भी बाह्य कंकाल के उदाहरण हैं, ये भी कंकाल के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा यदि बात मैं कर लूं, इसके अलावा तो ये जो मछलियों के सल्क होते हैं, ये जो मछलियों के सल्क होते हैं, मछलियों के सल्क समझ रहे हैं ना, ऐसी संरचना जो मछलियों के ऊपर पाई जाती है, जो नॉन वेज खाते होंगे वो मेरी बात को अच्छे प्रकार से समझ गए होंगे कि मछलियों के ऊपर का हिस्सा जिसको हटा दिया जाता है बाद में साफ करते समय, तो मछलियों के सल्क भी बाह्य कंकाल के उदाहरण हैं। पक्षियों के पंख जिसकी सहायता से वो उड़ते हैं, वो पंछियों के पंख भी क्या हैं, यह भी बाह्य कंकाल के उदाहरण हैं। तो आप लिख सकते हैं पक्षियों के पंख, ठीक है, आप लिख सकते हैं पंछियों के पंख भी किसके उदाहरण होते हैं, बाह्य कंकाल के उदाहरण हैं। इसके अलावा और क्या उदाहरण में आप दे सकते हैं, इसके अलावा क्या उदाहरण दे सकते हैं, चौपाया जानवरों के जो सींग और खुर होते हैं वो भी बाह्य कंकाल के उदाहरण होते हैं। बिल्कुल करिश्मा जी आपका सही उत्तर आ रहा है, ठीक है। जानवरों के, जानवरों के सींग, जानवरों के सींग तथा खुर, जानवरों के सींग तथा खुर, ये क्या हैं, ये बाह्य कंकाल के उदाहरण हैं। तो मैं फिर से सारी चीजों को व्यवस्थित कर रहा हूं, फिर से सारी चीज को समझ लीजिए। मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया मनुष्य के शरीर में पाया जाने वाला ऐसा तंत्र जो मनुष्य के शरीर का सुरक्षात्मक आवरण हो, एक निश्चित आकार प्रदान करता हो, एक निश्चित ढांचा प्रदान करता हो, ऐसे तंत्र को हम SKELETON SYSTEM कहते हैं। इस सिस्टम दो प्रकार का होता है। अगर वो हमारे शरीर के बाहरी हिस्सों में पाया जाएगा तो उसको हम बाह्य कंकाल कहेंगे, उसको हम एक्सोस्केलेटन कहेंगे। और एक्सोस्केलेटन के अंतर्गत कौन-कौन से आएंगे उदाहरण, ये मैंने आपको बता दिया। अब अंतः कंकाल की बात करते हैं। अब अंतः कंकाल की बात करते हैं। देखिए, एंडोस्केलेटन के अंतर्गत दो स्थिति आती है, दो चीजें आती हैं। एंडोस्केलेटन के अंतर्गत दो चीजें आती हैं। पहली जो संरचना आती है उसको क्या बोलते हैं, कमेंट्स करेंगे। पहली जो संरचना आती है, जो एंडोस्केलेटन के अंतर्गत पहली संरचना होती है, इसको हम अस्थि कहते हैं। पहली संरचना को हम क्या बोलते हैं, अस्थि कहते हैं। अस्थि को हम बोन कहते हैं, बोन। और दूसरी संरचना जो है वह उपास्थि कहलाती है, उपास्थि कहलाती है। और उपास्थि को हम किस नाम से जानते हैं, इसको हम कार्टिलेज के नाम से जानते हैं। इसको हम किस नाम से जानते हैं, कार्टिलेज के नाम से जानते हैं। तो बोन और कार्टिलेज ये अंतः कंकाल हैं, ये आंतरिक कंकाल हैं। क्यों आंतरिक कंकाल हैं? क्योंकि ये हमारे शरीर के आंतरिक हिस्सों में पाए जाते हैं और ये दिखाई नहीं पड़ते। बाह्य कंकाल तो दिखाई पड़ जाएगा, बाहर से ही दिखाई पड़ जाएगा, जाहिर सी बात है बाहर होगा तो बाहर दिखाई देगा। और ये हमारे शरीर के अंदर पाए जाते हैं, इस वजह से ये दिखाई नहीं पड़ते हैं। तो याद रखना, ये हमारे शरीर के आंतरिक हिस्सों में पाए जाते हैं। तो केवल और केवल दिमाग में एक चीज नहीं भरी होनी चाहिए, ठीक है, केवल और केवल दिमाग में ये चीज नहीं भरी होनी चाहिए कि नहीं सर हड्डी ही केवल कंकाल होता है, नहीं, हड्डी का मतलब अस्थि होता है। इसको सामान्य भाषा में आप क्या कहेंगे, अस्थि कहेंगे। अस्थि भी कंकाल है, उपास्थि भी कंकाल है, और ये बाह्य कंकाल के अंतर्गत जो पाई जाने वाली संरचनाएं हैं ये सारे के सारे कंकाल हैं। एक बार कमेंट्स करिए जबरदस्त तरीके से, लाइक करिए जबरदस्त तरीके से, और बताइए क्या इतनी बातें कंप्लीट हैं। अभिषेक पांडे जी करें सर इसके बाद प्लांट किंगडम या और एनिमल किंगडम भी पढ़ा दीजिए। ठीक है अभिषेक जी, आपकी बातें भी मैं सर आंखों पर रख रहा हूं, ठीक है, जरूर जरूर से जरूर आपकी बातों को मैं मान रहा हूं, जरूर से जरूर इस चीज को मैं कंप्लीट करूंगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। प्रभाकर जी, शिव कुमार जी, क्रिस्टल क्लियर है। करिश्मा जी, रिंकी कुशवाहा, बहुत बढ़िया। ब्रह्मस्वरूप जी, सुषमा द्विवेदी जी, बहुत बेहतरीन। अब मेरी बात को ध्यान से और गंभीरता पूर्वक और भी सुनने का प्रयास करिए। अब यहां पर मैं एक एक करके सारी चीजों को चलूंगा। बाह्य कंकाल तो आपने समझ लिया, अब मैं अस्थियों पर पहले बात करना प्रारंभ करूंगा, बोन पर बात करना प्रारंभ करूंगा कि आपकी हड्डियों में क्या विशेषता होती है, आपके शरीर में कितनी अस्थियां पाई जाती हैं और ये जो 206 हड्डियां हैं, उन 206 हड्डियों में क्रेनियम कहां पर है, पटेला कहां पर है, फेलिंजस कहां पर है, कार्पल्स कहां पर है, मेटाकार्पल्स कहां पर है, ये रिब्स कहां पर हैं, ये स्टर्नम कहां पर हैं, ये कार्पल्स कहां पर हैं, ये सारी की सारी चीजों को मैं आपको समझाने चल रहा हूं। तो एकदम इत्मीनान से रिलैक्स होकर पूरे सेशन को अटेंड करना। ये जो आते हैं जाते हैं आते हैं जाते हैं ना, या तो आ चले आ जाइए या तो चले जाइए, है ना, या तो आ जाइए या तो फिर चले जाइए। आते हैं, मैं देखता हूं कभी कभी संख्या बढ़ जाती है, फिर जो है फटाक से चली जाती है। जैसे लगता है कि दो ही सेकेंड में पूरा SKELETON SYSTEM उन्होंने जान लिया, उसके बाद वो फिर गायब। फिर आते हैं, फिर दो सेकेंड रहते हैं, चार सेकेंड रहते हैं, फिर गायब हो जाते हैं, ठीक ना। हाँ बिल्कुल, 206 हड्डियां जो है अगर न रटवा दिया तो बोलिएगा, 206 हड्डियां आपको निश्चित रूप से याद होंगी, ये वादा है मेरा, ठीक है। चलिए अब मेरी बात को ध्यान समझना। अब हेडिंग बनाएंगे बोन, अब हेडिंग बनाएंगे बोन। बोन को बोलते हैं क्या? बोन को बोलते हैं अस्थि। बोन को हम क्या बोलते हैं? अस्थि। बोन को बोलते हैं अस्थि। पहली बात ये कि अस्थि है क्या, तो अस्थि के विषय में पहला पॉइंट आप यही याद, याद रखिएगा कि अस्थि जो होता है यह एक संयोजी ऊतक होता है, याद रखना, यह एक संयोजी ऊतक होता है, याद रखना, यह एक संयोजी ऊतक है। जैसे रुधिर को आप बोलते हैं ना कि रुधिर एक प्रकार का तरल संयोजी ऊतक होता है, ठीक उसी प्रकार से याद रखना ये हमारी अस्थि भी, ये हमारी बोन भी एक प्रकार का संयोजी ऊतक है। संयोजी का मतलब होता है कनेक्टिव, जो कनेक्ट करे, जो जोड़े। तो ब्लड भी हमारा संयोजी ऊतक, हमारी बोन भी संयोजी ऊतक, और याद रखना, और याद रखना हमारी उपास्थि भी कैसी होती है, यह भी संयोजी ऊतक होता है। यह भी पॉइंट आपको याद होना चाहिए। इसके बाद अगर मैं बात करूं, इसके बाद याद अगर मैं बात करूं तो एक वयस्क मनुष्य में आप सभी लोगों को पता होगा कितनी अस्थियां पाई जाती हैं, तो 206 हड्डियां पाई जाती हैं। हमारी अस्थि जो होती है बनी किसकी होती है, हमारे बोन के निर्माण में कौन सी प्रोटीन भाग लेती है, समझना ध्यान। तो याद रखना हमारा बोन, हमारी अस्थि जो होती है ये इसमें 50% जल पाया जाता है, 50% जल पाया जाता है, 50% जल पाया जाता है, याद रखना। और 50% में शेष पदार्थ पाए जाते हैं, शेष पदार्थ पाए जाते हैं। कौन कौन से पदार्थ पाए जा सकते हैं, तो याद रखना कैल्शियम, कैल्शियम तथा फास्फोरस के, तथा फास्फोरस के, कैल्शियम तथा फास्फोरस के, कैल्शियम तथा फास्फोरस के लवण पाए जाते हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं। आपको यह पता होना चाहिए कि आपकी अस्थियों के निर्माण में सर्वाधिक महत्वपूर्ण संरचना क्या है, क्या है भाई? कैल्शियम है। कैल्शियम के तीन उपयोग याद कर लो, कसम है आपको।
कैल्शियम के तीन उपयोग, अस्थि का निर्माण करेगा, दांतों का निर्माण करेगा और रुधिर का स्कंदन करेगा, रुधिर को जमाएगा, बाकी और कोई नहीं। ये तीन पॉइंट आपको समझ में आना चाहिए, ये तीन पॉइंट आपको समझ में आना चाहिए। और एक प्रोटीन होता है और उस प्रोटीन का नाम होता है ओसीन प्रोटीन। उस प्रोटीन का नाम क्या है? ओसीन प्रोटीन। याद रखना, हमारी अस्थियों में पाई जाने वाली प्रोटीन का नाम क्या है? हमारे अस्थियों में पाई पाई जाने वाली प्रोटीन का नाम है ओसीन, not ऑप्सिन। ऑप्सिन आंखों में पाई जाती है, ऑप्सिन आंखों में पाई जाती है, ऑसीन हमारे बोन में पाई जाती है। तो याद रखना, ऑसीन नामक प्रोटीन पाई जाती है। और विज्ञान की जिस शाखा के अंतर्गत अस्थियों का अध्ययन किया जाता है, अर्थात अस्थि विज्ञान, अस्थि विज्ञान को क्या कहते हैं? उसको ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। उसको क्या कहते हैं? ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। ऑस्टियोलॉजी क्या है? अस्थि विज्ञान क्या है? विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम अस्थियों का अध्ययन करते हैं। ऑस्टियो का मतलब क्या होता है? अस्थि। और लॉजी का मतलब क्या होता है? विज्ञान। याद रखना, ऑस्टियो का मतलब क्या होता है? अस्थि। लॉजी का मतलब क्या होता है? विज्ञान। तो विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत अस्थियों का अध्ययन किया जाएगा, ऑस्टियोलॉजी कहा जाता है। चलिए अब 206 हड्डियों पर हम बात करना प्रारंभ करते हैं। अगर 206 हड्डियों को आपको पढ़ना है तो पूरे मनुष्य के शरीर में पाए जाने वाले पूरे कंकाल को आपको दो भागों में बांटना होगा। ये 206 हड्डियों के बारे में अब मैं बताने चल रहा हूं, ध्यान से सुनना। मनुष्य में ये जो 206 हड्डियां पाई जाती हैं, इनको दो भागों में बांटकर अध्ययन किया जाता है। इनको दो भागों में बांटकर अध्ययन किया जाता है। पहला जो हिस्सा होता है, पहला जो हिस्सा होता है, इसको एक्सियल स्केलेटन कहते हैं। पहले हिस्से को एक्सियल स्केलेटन कहा जाता है, एक्सियल स्केलेटन कहा जाता है। इसको हिंदी में बोलते हैं अक्षीय कंकाल। घबराइएगा मत, आपके लिए मैं इमेज लेके आया हूं, अभी आपको सारी चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। 206 हड्डियों में कुछ ऐसे कंकाल होते हैं जो एक्सियल के अंतर्गत आते हैं। जी बिल्कुल करिश्मा जी, बिल्कुल अभिषेक पांडे जी। और दूसरा बहुत बढ़िया मेरे शेर, और दूसरा जो होता है वो है अपेंडिकुलर। और दूसरा कौन है? अपेंडिकुलर। दूसरा है अपेंडिकुलर SKELETON. अपेंडिकुलर SKELETON यानी कि इसको बोलेंगे उपांगीय। इसको बोलेंगे क्या? इसको बोलेंगे उपांगीय कंकाल। इसको क्या बोलेंगे? उपांगीय कंकाल। तो दो प्रकार के कंकाल पाए जाते हैं, अक्षीय कंकाल और दूसरा क्या होता है? उपांगी कंकाल। चलिए फिगर में चलिए, आसानी के साथ आपको समझ में आ जाएगा। फिगर में चलेंगे, आसानी के साथ में आपको पॉइंट समझ में आ जाएगा, ठीक है।
आसानी के साथ फिगर में आपको बात समझ में आ जाएगी। इस फिगर को ध्यान से समझिए, इस फिगर को आसानी से आप देख पा रहे होंगे, विजुअल होगा ऐसा मैं पूरा आशा करता हूं, ठीक है, विजुअल होगा। अब देखिए, आपका कोई शरीर है, आपका शरीर है और मान लीजिए ये आपके शरीर का कंकाल है, मान लीजिए ये आपका शरीर का कंकाल है, ये आपका शरीर है और ये आपके शरीर का क्या है, कंकाल है। अगर इस पर एक अक्ष खींच दिया जाए, ये मैंने एक अक्ष खींच दिया, अक्ष खींच दिया, आपने मैथ में जरूर पढ़ा होगा यक्स अक्ष वाई अक्ष, है ना, मैंने एक ऊपर से यक्ष अक्ष खींच दिया, तो इस अक्ष पर खींचने पर जो भी कंकाल आता है वो सारे के सारे कंकाल किसके अंतर्गत आते हैं, वो अच्छी कंकाल के अंतर्गत। मैंने एक अक्ष खींच दिया, ध्यान से देख लीजिए, मैंने एक अक्ष खींच दिया, ऐसे मैंने खींच दिया, एक लाइन खींच दिया, और इसके अंतर्गत जहां जहां से ये लाइन होकर गुजरी, जहां जहां से ये लाइन होकर गुजरी, वो अच्छी कंकाल के अंतर्गत हिस्सा आ गया, वो अच्छी कंकाल यानी कि एक्सियल के अंतर्गत आ गया। अब इसमें देखो ध्यान से, ध्यान से देखो, ध्यान से कौन कौन सा हिस्सा आया। पहला हिस्सा ये आ गया, इसको बोलते हैं स्कल। ध्यान से देखना, इतना नहीं है कि रात को सपने में आए, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। यहां पर देखिए, ये जो एक हिस्सा आ गया इसका, इसको स्कल कहते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, स्कल कहते हैं, स्कल आ गया। और ये पूरा का पूरा हिस्सा आ गया, ये पूरा का पूरा हिस्सा आ गया, जिसको हम पसलियां कहते हैं, रिब्स कहते हैं। रिब्स देख रहे हैं, ये एक दो तीन चार पांच ऐसे बारह इधर से और बारह इधर से आती हैं। अभी मैं सारी चीजों को क्लियर कर रहा हूं, इत्मीनान इत्मीनान से, धीरे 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 करके, है ना। और ये पसलियां आ गई इसके अंतर्गत। दूसरा कौन सा हिस्सा, ये देखिए एक लंबी, यहां से लेकर यहां तक एक लंबी हड्डी पाई जाती है, इसको वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं, इसको वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं, ठीक है, इसको वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं, यानी कि इसको कशेरुक दंड कहते हैं। तो हमारी एक्सियल के अंतर्गत ये हिस्सा, ये हिस्सा, ये हिस्सा आ गया, ये हिस्सा, ये हिस्सा, ये हिस्सा आ गया। कौन कौन सा हिस्सा आया लिख लेते हैं इसको। अच्छी कंकाल के अंतर्गत कौन कौन सा हिस्सा आया देखिए, पहला जो हिस्सा आया, पहला जो हिस्सा आया वो है स्कल। वो क्या कहलाता है, वो स्कल कहलाता है। स्कल को आप सामान्य भाषा में खोपड़ी कह लीजिए, ठीक है, इसको सामान्य भाषा में खोपड़ी कह लीजिए। तो स्कल जो है आ गया एक्सियल के अंतर्गत पहली संरचना। और क्वेश्चन पूछ गया कि पूरे स्कल, स्कल का मतलब समझ रहे हैं, ये आप देखिए, यहां पर आप देखिए पूरा का पूरा हिस्सा जो मैं बता रहा हूं ये क्या है, स्कल है। ये पूरा का पूरा हिस्सा क्या है, स्कल है। और इसके अंतर्गत टोटल कितनी बोन्स आती हैं, तो याद रखना टोटल नंबर ऑफ बोन्स इसके अंतर्गत जो पाई जाती है वो 29 होता है। वो कितना होता है, 29। स्कल के अंतर्गत 29। बोलते चलना, लिखते चलना, कमेंट करते चलना। स्कल में कितनी बोन पाई जाती हैं, स्कल में बोन पाई जाती हैं 29।
और दूसरा, ये जो रीढ़ की हड्डी होती है, रीढ़ की हड्डी है ना, ये फिगर में आपने देखा कि नहीं देखा? ये रीढ़ की हड्डी यहाँ से लेके यहाँ तक, ये रीढ़ की हड्डी जो होती है इसको कशेरुक दंड कहते हैं, इसको कशेरुक दंड कहते हैं। और इंग्लिश में वर्टिब्रल कॉलम कहा जाता है, हिंदी में कशेरुक दंड कहते हैं। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? हिंदी में कशेरुक, कशेरुक का मतलब भी क्या होता है? रीढ़, कशेरुक दंड है ना, या फिर इसको क्या बोलते हैं? वर्टिब्रल, वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं, वर्टिब्रल कॉलम इसे कहा जाता है। और इसके अंतर्गत टोटल बोन्स की संख्या कितनी होती है? 26। टोटल बोन्स की संख्या कितनी होती है बोलिए? 26। तो 29 बोन हो गया स्कल में, 26 बोन हो गया कशेरुक दंड में। क्लियर होगा। इसके बाद मैंने आपको बताया है पसलियाँ पाई जाती। पसलियाँ का मतलब समझ रहे हैं, जिसके नीचे हमारा फेफड़ा और हृदय जो है सुरक्षित रहता है, खास करके फेफड़ा बीचों बीच आता है, तो उस फेफड़े के चारों तरफ एक पिंजड़े के जैसे, पिंजड़ा देख रहे हैं ना, चारों तरफ से ऐसे रहता है, ऐसे रहता है, ऐसे रहता है, तो पिंजड़े के जैसी एक संरचना पाई जाती है, उसको रिब्स कहा जाता है, उसको पसलियाँ कहा जाता है। तो इस एक्सियल के अंतर्गत कौन सा हिस्सा आता है? पसलियाँ आती हैं। क्या आता है? पसलियाँ आती हैं। और पसलियों की संख्या कितनी होती है? पसलियों को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पसलियों को रिब्स कहते हैं। और रिब्स की संख्या कितनी होती है? रिब्स की संख्या 24 होती है। रिब्स की संख्या कितनी होती है? तो रिब्स की संख्या 24 होती है, याद रखना। अब इसके बाद ध्यान दीजिएगा, एक मैं पॉइंट समझा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। अगर मैं बोल रहा हूँ पसलियाँ कितनी होती? 24, 12 लेफ्ट से आती हैं ऐसे, 3 4 5 6 7, ठीक है, ऐसे मान लीजिए 12 इधर से आएँगी और 12 इधर से आएँगी, 12 इधर से आएँगी, 12 इधर से आएँगी। तो इन दोनों पसलियों को जोड़ने के लिए कोई ना कोई संरचना होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? बोलिए। 12 अगर इधर से पसली आ रही है, 12 इधर से आ रही है, तो बीच में कोई ज्वाइंटर होगा कि नहीं होगा? एक पाइप आप इधर से ला रहे हैं, एक पाइप इधर से ला रहे हैं, कैसे जुड़ेगा? कुछ न कुछ ऐसी संरचना होगी बीच की ना, जो दोनों को आपस में जोड़ेगी। तो उस संरचना को बोलते हैं उरोस्थि। उस संरचना को क्या बोलते हैं? उरोस्थि कहते हैं, स्टर्नम कहा जाता है। उस संरचना को क्या बोलते हैं? उस संरचना को उरोस्थि कहते हैं, स्टर्नम कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, उस संरचना को हम क्या बोलते हैं? उस संरचना को उरोस्थि कहते हैं। उरोस्थि क्या है? उरोस्थि क्या है? स्टर्नम क्या है? स्टर्नम क्या होता है? स्टर्नम, क्या होता है? स्टर्नम की संख्या एक होती है और यह वह संरचना है जो हमारे पसलियों को आपस में जोड़ने का कार्य करती है। तो पसलियों की संख्या हो गई बारह, सॉरी चौबीस, बारह लेफ्ट से बारह राइट से। इन पसलियों को आपस में जोड़ने वाली संरचना कौन सी है? उरोस्थि कहलाती है। और कशेरुक दंड यानी कि रीढ़ की हड्डी कितनी संख्या पाई जाती है? 26 पाई जाती है। स्कल, स्कल के अंतर्गत टोटल नंबर ऑफ बोन्स कितने पाए जाते हैं? टोटल नंबर बोन्स आप पाई जाती है 29। अब इन दोनों को, इन चारों को जोड़िए और जोड़ के हमको बताइए कि इनको जोड़ने के बाद अच्छी कंकाल के अंतर्गत नंबर ऑफ बोन्स कितनी पाई जा रही है, बताइए। टोटल नंबर ऑफ बोन्स कितनी पाई जा रही है? ब्रह्म स्वरूप जी का उत्तर आया है उनतीस, छब्बीस, चौबीस, एक, अस्सी। पूजा वर्मा जी अस्सी, अमर कुमार जी अस्सी, करिश्मा जी अस्सी, तमन्ना जी अस्सी, पूजा जी अस्सी, रिंकी कुशवाहा अस्सी, सुषमा द्विवेदी जी अस्सी। बहुत बढ़िया मेरे शेर, बहुत अच्छे मेरे वीरांगनाएं, बहुत बढ़िया, शाबाश, जबरदस्त। एवरीथिंग इन सेव डॉटर जी भी बोल रहे हैं अस्सी, ठीक है। पूनम जायसवाल जी भी बोल रहे हैं अस्सी, संजय कुमार जी भी बोल रहे हैं अस्सी। अब किसी का कम आएगा तो उसके लिए मैं जिम्मेदार नहीं हूं। अब किसी का हड्डी अगर कम हुई या अधिक हुई तो उसका जिम्मेदार भाई वो है। मैंने यहां पर सही ढंग से लिखा है, मैंने आपकी हड्डियों के साथ में कोई छेड़खानी नहीं किया है। जितनी हड्डियां हैं वो मैंने बता दिया। अब अगर आप काउंट नहीं कर पा रहे हो तो अलग बात है। क्वेश्चन बनेगा आपसे, क्वेश्चन बनेगा आपसे कि अच्छी कंकाल के अंतर्गत नंबर ऑफ बोन्स कितनी पाई जाती हैं, तो आंसर करिएगा क्या? अस्सी। टोटल नंबर ऑफ बोन्स कितनी पाई जाती है? अस्सी। अच्छी कंकाल के अंतर्गत टोटल नंबर ऑफ बोन्स कितनी पाई जाती है? अस्सी। तो दो सौ छह हड्डियों में से अस्सी हड्डियों का पोस्टमार्टम मैंने यहां पर कर दिया। अभी मैं केवल और केवल मैंने स्कल को अलग किया है, मैंने दंड को अलग किया है, अभी स्कल को भी एक एक करके छटकाऊंगा। बात समझ रहे हैं ना? इस 29 बोन्स में से ईयर कान भी है, फेशियल भी है, हमारे चेहरे की हड्डियां भी हैं, है ना, हमारा क्रेनियम भी है। तो एक एक करके सारी चीजों को मैं बताऊंगा। कशेरुक दंड में थोरोसिक है, लंबर है, है ना, थोरोसिक है, लंबर है, सर्वाइकल है, ये सारी बोन्स को मैं अभी बताऊंगा। इस पसलियों में फॉल्स बोन्स हैं, ट्रू बोन्स हैं, फ्लोटिंग बोन्स हैं, उनको मैं बताऊंगा। तो एकदम इत्मीनान के साथ, इत्मीनान के साथ, इत्मीनान के साथ, ठीक है। <clears throat> Sir बहुत दिन बाद आज लाइव आपके दर्शन, चलिए thank you. हाँ, चेहरे में आठ पाई जाती हैं, चेहरे में आठ नहीं पाई जाती हैं भाई संजय वर्मा जी, चौदह पाई जाती, फोर्टीन पाई जाती है। धैर्य रखिए, अभी मैं सारी बोन्स को काउंट करा रहा हूं, सारे, हाँ सारे, अभी मैं फेशियल भी करूंगा, निश्चिंत बने रहिए। अब आते हैं उपांगी कंकाल पे, अपेंडिकुलर पर आते हैं। ध्यान से सुनना, उपांगी क्या है, उपांगी कंकाल क्या होता है? अच्छी कंकाल से जुड़ा हुआ हिस्सा उपांगी कहलाता है। एक लाइन में याद, अच्छी कंकाल से जुड़ा हुआ हिस्सा उपांगीय कहलाता है। ऐसे हिस्से जो अच्छी के अंतर्गत नहीं आते वो उपांगी होंगे। ऐसे हिस्से जो अच्छी के अंतर्गत नहीं आते वो उपांगी कहलाएंगे। ये याद रखना। देखिए ध्यान से, थोड़ा सा अच्छी कंकाल के अंतर्गत आपने क्या देखा, ये स्कल आता है, और क्या आता है, ये कशेरुक दंड आता है, कशेरुक दंड आता है, ठीक है। और क्या आपने देखा, ये पसलियां आती हैं, ठीक है, ये पसलियां आती हैं, ये पसलियां आती हैं, बस इतना ही तो हुआ। लेकिन अभी क्या क्या बचा हुआ है, अभी बचा हुआ है क्या, अभी आपके दोनों हाथ बचे हुए हैं, अभी आपके दोनों पैर बचे हुए हैं। देखिए तो ये रहा हाथ, कलर में अलग कलर बनाया गया है, इसको येलो कलर से रिप्रेजेंट किया गया है, और ये हुआ पैर, ये हुआ आपका पैर। अच्छी कंकाल को आप ब्लू कलर से देख रहे होंगे, अच्छी कंकाल को आप ब्लू कलर से देख रहे होंगे, और इस अच्छी कंकाल से जुड़ा हुआ हिस्सा कौन है, इसको अनुबंधी कहते हैं, इसको अपेंडिकुलर कहा जाता है। तो आप एक लाइन में समझने का प्रयास करना, ऐसा कंकाल जो अच्छी कंकाल से जुड़ा होता है, ऐसा कंकाल जो अच्छी कंकाल से जुड़ा होता है वो उपांगीय कहलाता है, वो अनुबंधी कहलाता है, वो अपेंडिकुलर कहलाता है। ये पॉइंट आपको समझ में आना चाहिए। लेकिन यहां पर एक थोड़ी सी समस्या है, मैं अपेंडिकुलर को थोड़ा सा दूसरे स्लाइड में ले रहा हूं, ध्यान से समझना, ध्यान से समझना। मैं अपेंडिकुलर को समझा रहा हूं, मैं अपेंडिकुलर को समझा रहा हूं। मैंने बताया अच्छी कंकाल से जुड़ा हुआ हिस्सा अपेंडिकुलर कहलाता है, अनुबंधी कहलाता है, उपांगी कहलाता है। इसके दो हिस्से होते हैं, इसके दो हिस्से होते हैं, ध्यान से समझना। पहला जो हिस्सा होता है, पहला जो हिस्सा होता है, इस पहले हिस्से को गर्डिल्स कहा जाता है। पहले हिस्से को क्या कहते हैं, पहले हिस्से को गर्डिल्स कहा जाता है। गर्डिल्स को मेखला कहते हैं, मेखला, मेखला, मेखला। और दूसरा जो हिस्सा होता है इसको लिम्स कहा जाता है, इसको लिम्स कहा जाता है, लिम्स। और लिम्स जो होता है इसमें हाथ और पैर में पाई जाने वाली अस्थियां आती हैं, हाथ और पैर में पाई जाने वाली अस्थियां आती हैं। तो गर्डिल्स और लिम्स, जी बिल्कुल, गर्डिल्स और लिम्स दो संरचनाएं पाई जाती हैं जो अनुबंधी कंकाल के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। अपेंडिकुलर के को, अपेंडिकुलर के को अभिषेक पांडे जी मैं समझ नहीं पाया, ठीक है, मैं समझ नहीं पाया आपने क्या कमेंट्स किया है, एक बार फिर से कमेंट्स करिएगा। मैंने ये कहा कि ये जो आपका अनुबंधी कंकाल है, उपांगी कंकाल है, इसके दो हिस्से होते हैं, एक मेखला और दूसरा लिम्स। ये मेखला और लिम्स क्या होती है ध्यान से समझना, ये मेखला और लिम्स क्या होती है ध्यान से समझना। मैंने आपको ये फिगर ध्यान से देखिए, ये फिगर ध्यान से देखिए। एक होता है इस अच्छी कंकाल के अंतर्गत मेरे दोनों पैर जुड़ रहे हैं और मेरे दोनों हाथ जुड़ रहे हैं। तो पहले मेखला समझिए, मेखला क्या है, मेखला को ध्यान से समझिए, मेखला पर कंसंट्रेट रहिए।
हमारे दोनों हाथों को आपस में जोड़ने वाली संरचना, कोई ऐसी संरचना होगी जो हमारे हाथ को लाकर यहाँ पर फिट कर देगी। जैसे कि अगर ध्यान से समझना, दो चीजों को जोड़ना यदि है तो बीच में कोई फेविक्विक होगा कि नहीं होगा, कोई फेविकोल का जोड़ होगा कि नहीं होगा, कुछ न कुछ ऐसी संरचना होगी ना बीच में जो जोड़ेगा जोड़ेगा जोड़ेगा, हाँ या ना। हमारा हाथ अपेंडिकुलर है और ये अपेंडिकुलर किससे जुड़ रहा है? ये हमारे वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ रहा है। तो वर्टिब्रल कॉलम से यानी कि अच्छी कंकाल से कैसे जुड़ेगा? कोई तो यहाँ पर ज्वाइंटर होगा यार, कोई तो ऐसा ज्वाइंटर होगा जो इसको जोड़ेगा। तो मेखला क्या होती है? मेखला हमारे हाथों को अच्छी कंकाल से जोड़ती है और हमारे पैरों को अच्छी कंकाल से जोड़ती है। मेखला या गर्डिल्स क्या है? मेखला या गर्डिल्स वह संरचना होती है जो हमारे हाथों को और हमारे पैरों को आपस में जोड़ने का कार्य करती है। यह बात आपको समझ में आ जाना चाहिए। बहुत ढेर सारे लोग मेखला नहीं समझ पाते हैं कि अरे बाप रे बाप, बड़ी टिपिकल हिंदी लिखी गई है, मेखला। ये मेखला क्या है, ये गर्डिल्स क्या है? सीधा सा मतलब है जो हमारे हाथों को अच्छी कंकाल से जोड़ने में सहायता करे, जो हमारे पैरों को अच्छी कंकाल से जोड़ने में सहायता करे, ऐसे संरचना को हम क्या कहते हैं? ऐसी संरचना को हम मेखला कहते हैं। ऐसी संरचना को हम मेखला कहते हैं। और मेखला दो प्रकार की होती है। मेखला कितने प्रकार की होती है? मेखला दो प्रकार की होती है। मेखला कितने प्रकार की होती है? मेखला दो प्रकार की होती है। पहली जो मेखला होती है इसको अंश मेखला कहते हैं। पहली मेखला को अंश मेखला कहते हैं, अंश मेखला कहते हैं। इंग्लिश में इसको पेक्टोरल कहते हैं, इंग्लिश में इसको पेक्टोरल गर्डिल्स कहते हैं, पेक्टोरल गर्डिल्स कहते हैं। और दूसरी जो मेखला होती है इसको श्रोणी मेखला कहा जाता है, इसको श्रोणी मेखला कहा जाता है। इसको इंग्लिश में पेल्विक गर्डिल्स कहते हैं, इसको इंग्लिश में पेल्विक गर्डिल्स कहते हैं। तो ये गर्डिल्स दो प्रकार की होती हैं, ये मेखलाएँ दो प्रकार की होती हैं, अंश मेखला, श्रोणी मेखला। ध्यान से, इत्मीनान से, आराम से समझने का प्रयास करना। मैंने कहा हमारे हाथों को और हमारे पैरों को आपस में जोड़ने वाली संरचना को हम क्या कहते हैं? मेखला। जो हमारे हाथों को जोड़े, जो हमारे हाथों को जोड़े वो अंश मेखला, और जो हमारे पैरों को जोड़े, बोलिए वो कौन सी मेखला? श्रोणी मेखला। जो हमारे हाथों को जोड़े वो अंश मेखला, और बोलिए जो हमारे पैरों को जोड़ेगा वो कौन सी मेखला होगी? श्रोणी मेखला। अंश मेखला में पाई जाने वाली हड्डियों की संख्या होती है कितनी? बोलिए चार। और श्रोणी मेखला में पाई जाने वाली हड्डियों की संख्या कितनी होती? बोलिए दो।
श्रोणि मेखला में दो बोन, अंश मेखला में चार बोन, चार और दो कितना हो गया? गर्डिल्स की संख्या यदि पूछा जाए कि आपकी बॉडी में कितनी होती है तो आप बताइएगा छह। गर्डिल्स की संख्या यदि आपकी बॉडी में पूछा जाए कि कितनी होती है तो आप बोलिएगा छह होती है। कितनी होती है? छह। कमेंट्स करिएगा, समझ में आ रहा है ना? समझ में आ रहा है ना? लाइक का बटन प्रेस करके बताइए, सूचित करिए, आ रहा है कि नहीं आ रहा है, है ना? याद हो रहा है ना? 206 हड्डियों को मैं एक एक करके अभी आराम से तोड़ रहा हूं, अभी एक एक करके तोड़ना और बाकी है, अभी विधिवत तरीके से तोड़ना बाकी है, अभी मैं केवल आराम से तोड़ रहा हूं, ठीक है। अब यहां पे समझना, हाथों को जोड़े अंश मेखला, पैरों को जोड़ने वाला श्रोणि मेखला। जी बिल्कुल रेणु गुप्ता जी, बिल्कुल आपने एकदम मुंह की बात छीन लीजिए, ठीक ना? आपने एकदम मुंह की बात छीन ली, एकदम क्लियरली आपने शीशे की तरह साफ एवं स्पष्ट बताया, तनिक भी उसमें कोई फेर फेर नहीं है। जानकारी भी ऐसी होनी चाहिए, जानकारी भी ऐसी होनी चाहिए जो एकदम शीशे की तरह साफ हो, स्पष्ट हो, कहीं से उसमें लाग लपेट ना हो, एकदम फटाक से वहीं पर गोली लगनी चाहिए जहां पर आपने निशाना साधा हो। हाँ, आगे लिम्स में हाथ पैर में पाई जाने वाली अस्थियां पाई जाती हैं, है ना? लिम्स में हाथ और पैर में पाई जाने वाली अस्थियां होती हैं। तो इसमें जाहिर सी बात है इसमें कहीं से कोई जो है आपको सोचना ही नहीं है। हाथ में टोटल अस्थियों की संख्या कितनी होती है, याद रखना बस साठ। और यदि आपसे पूछ लिया जाए पैर में टोटल अस्थियों की संख्या कितनी पाई जाती है, तब भी आप बताइएगा साठ। कहीं से कोई आसान सी बात है, इतना तो आप बता ही सकते हैं कि साठ हमारे अंश मेखला में, ठीक है, और साठ जो है हमारे, सॉरी, साठ हमारे हाथों में, साठ हमारे पैरों में, साठ हमारे हाथों में, साठ हमारे पैरों में, ठीक है, साठ साठ का है। तो साठ साठ हो गया कितना, लिम्स की संख्या कितनी हो गई एक सौ बीस। एक सौ बीस लिम्स है, छह गर्डिल्स है, तो एक सौ बीस और छह कितना हो गया, एक सौ छब्बीस हो गया। कितना हो गया, एक सौ छब्बीस हो गया। तो एक सौ छब्बीस हो गया उपांगीय, एक सौ छब्बीस हो गया उपांगी, एक सौ छब्बीस उपांगी है, अस्सी अक्षीय कंकाल है। जरा जोड़िए इन दोनों को, बताइए दो सौ छह आया कि नहीं आया, जोड़िए दो सौ छह आया कि नहीं आया। एक बार कमेंट्स करके बताइए दो सौ छह हड्डियां आई कि नहीं आई। एक्सियल के अंतर्गत अस्सी हड्डियों को आपने देखा, एक्सियल के अंतर्गत आपने अस्सी हड्डियों के देखा, अपेंडिकुलर के अंतर्गत आपने एक सौ छब्बीस हड्डियों को देखा, अस्सी और एक सौ छब्बीस, जहां तक मुझे मैथ आता है, जहां तक मेरे जोड़ घटाना की बात है, मेरे अकॉर्डिंग दो सौ छह आ रहा है।
हाँ, मेरे अकॉर्डिंग 206 आ रहा है, संजय वर्मा जी का भी आ रहा है, रिंकी जी का भी आ रहा है, सुषमा द्विवेदी का भी आ रहा है, रितु जायसवाल का भी आ रहा है, सबका सबका 206 आ रहा है, सबका 206 हड्डियां आ रहा है, ठीक है, 206 हड्डियां, सब बास जबरदस्त जिंदाबाद, ठीक है, 206 हड्डियां। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको मेरी बात को फिर सुनना है, फिर से सुनना है। 206 हड्डियों को मैंने दो भागों में बांटा, एक्सियल, एक्सियल, एक्सियल को आप सीधे कुछ भी मत करिए, अपने यहां से एक रेखा खींच दीजिए, सामने से एक रेखा ऐसे सीधे मारिए, यहां पर स्कल आ गया, स्कल में टोटल बोन की संख्या 29, वर्टिब्रल कॉलम कशेरुक दंड आ गया 26 बोन, रिब्स पसलियां 24, उनको जोड़ने वाली संरचना उरोस्थि। ये कौन सा हो गया, ये हो गया अच्छी कंकाल। तो अच्छी कंकाल के अंतर्गत पसलियों 24, स्टर्नम जो होगा 1, कशेरुक दंड 26 और स्कल 29 और हो गया हमारा क्या 80। और जो हमारे अच्छी कंकाल को जोड़े वो होगा उपांगीय। जो हमारे अच्छी कंकाल को जोड़ेगा उसको उपांगी कहीं कहीं हिंदी में लिखा रहता है, कहीं कहीं अनुबंधी लिखा रहता है, कहीं कहीं उपांगी लिखा रहता है, अनुबंधी लिखा रहता है। तो उपांगी और अनुबंधी ये एपेंडिकुलर के अंतर्गत आते हैं। इनमें से पहली क्या होती है, गर्डिल्स। गर्डिल्स क्या है, जो दोनों हाथों और पैरों का ज्वाइंटर है, जो हमारे दोनों हाथों और दोनों पैरों का ज्वाइंटर है, जो इनको आपस में जोड़ेगा उसको हम मेखला कहते हैं। जो हाथों को जोड़ेगा वो अंश मेखला, जिसकी संख्या कितनी होती है बोलिए 4, और जो हमारे पैरों को जोड़ेगा उसकी संख्या होती है 2, इसको बोलते हैं श्रोणि मेखला, इसको बोलते हैं श्रोणि मेखला। और लिम्स में मतलब हाथ पैर, हाथ पैर में टोटल बोन्स कितनी होती है 120, 120 में हाथ में 60, पैर में 60, इस प्रकार से हमने बता दिया 126 हो गया, 126 और 80 हो गया 206। तो ये पूरी बात मैंने आपको समझा दिया। अब जब मैं कल आपको मिलूंगा ना, तो कल मैं आपको समझाऊंगा कि ये स्कल के अंतर्गत कौन-कौन सी बोन आती हैं। फेशियल आता है, ईयर आता है, है ना, हेवाइड बोन आता है, और भी बहुत ढेर सारी अस्थियां आती हैं। तो एक एक करके सारी चीजों को मैं आपको समझाऊंगा, बताऊंगा, और जब आप पढ़ लेंगे तो कहीं से कोई भी समस्या आपको नहीं होगा। 206 हड्डियों को आप अच्छे प्रकार से समझ लेंगे। अभी लगभग 5 बजे से, ठीक है, 5 नहीं 6 बजे से, 6 बजे से आपकी मैराथन क्लासेस प्रारंभ होंगी, ठीक है, 6 बजे से आपकी मैराथन क्लासेस प्रारंभ होगी। मैराथन क्लासेस को जरूर देखा करिए, वो आपके एग्जाम से बहुत रिलेवेंट हैं। और आप सभी लोगों को एक स्पेशल जानकारी मैं बता देता हूं, ठीक है, आपके जो जान पहचान में हैं, जो जानने वाले हैं और जो पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हैं या जिनको जानकारी नहीं है, वो मैं आपको बता देता हूं कि prakhar selection adda आप सभी लोगों के लिए 2022 की हार्दिक शुभकामनाएं देता है। और इस नए वर्ष पर आप सभी को सभी कोर्सेज पे, यानी कि आपके सामने जो s-tet है, s-tet की भर्ती है, निश्चित रूप से जो आनी है, जो 100% तय है। मैं बार-बार कह रहा हूं कि जैसे मृत्यु निश्चित है वैसे s-tet की भर्ती निश्चित है। s-tet की भर्ती या uppcs या uppcs में एडमिशन की प्रक्रिया आप ले सकते हैं। अंतिम दो दिन आज और कल के लिए, अंतिम दो दिन आज और कल के लिए है। आज और कल अगर आप ये कोर्स में लेना चाहते हैं तो आपको सीधे-सीधे 50% का जो है आपको मुनाफा मिल जाएगा, ठीक है। हाँ, तो ये सारी चीजें आपको मैंने समझा दिया। आशा करता हूं, अतुल यादव जी कह रहे हैं आप लोग तो भाई दिल में समाये हैं, अतुल यादव जी, ठीक है, आप सभी लोग दिल में समाये हैं, ठीक है, आप परिवार के सदस्य हैं, आप हमारी फैमिली के मेंबर हैं, आप हमारी फैमिली के मेंबर हैं जी बिल्कुल। आप सभी लोगों को एक होता है ना कि आप देखते होंगे जो फैमिली मेंबर होता है, अगर आ, कभी दुकान करता है, आप देखे होंगे गांव में, तो स्थिति में क्या होता है कि अगर उनके घर का कोई सदस्य आता है तो ये प्रचलन होता है, आम प्रचलन कि उनसे जरूर पैसा लिया जाता है, उनसे जरूर पैसा लिया जाता है। तो ये जो गतिविधियां संचालित की जा रही हैं आप सभी लोगों के लिए, है ना, इन गतिविधियों को संचालित करने में बहुत नाम मात्र, हालांकि ये फी नहीं है, और मैं इस टाइप से जब मैं प्रमोशन करता हूं तो मुझे लगता है कि जैसे कि थोड़ा सा और लगता है कि यार ये छूट की बात किया जा रहा है, ये ऑफर की बात किया जा रहा है, लेकिन क्या किया जा सकता है, संस्थान की गतिविधियों को संचालित करने के लिए ये सारी चीजें की जाती हैं। लेकिन जब आप कोर्स लेते हैं या जो लोग पढ़ रहे होंगे वो निश्चित रूप से ये बताएंगे कि कितना जी जान के साथ आप सभी लोगों के लिए मेहनत किया जाता है, हड्डी तोड़ मेहनत किया जाता है, ठीक है। निश्चित रूप से आप सभी लोग इससे लाभान्वित होंगे। Thank you, नमस्कार, जय हिंद। आप सभी लोगों से मिलता हूं मैराथन की क्लास में, तब तक आप लोग इंतजार करिएगा और हैप्पी न्यू ईयर आप सभी लोगों को। Thank you.